दोस्तो नमस्कार मैं हूं सुकदेव कमबोज और मेरे चैनल स्टडी शॉट में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तो आज हम चर्चा करेंगे आने वाली पटवारी भरती के बारे में जो 2019 के बजट में इसकी गोशना हो चुकी है और स्याम हमारे मुख्य मंत्री श्रीय शोग गैलोज जी ने इसकी गोशना अपने ट्वीटर अकाउंट से दी है पहले पुर्व में ये 2000 पदों पर बरती होने वाली थी अब ये 3835 पदों पर इसकी बरती की जानी है तो दोस्तों नज़र डालते हैं कुछ सूचना पर पटवारी बरती 2019 के बारे में अभी पदों की संख्या जो वर्तमान में आएगी ये आएगी 3835 और विग्यापन का समय जो इसका निर्दारित किया गया है लगबग अगस्त महा में ये वेकैंसी आ जाएगी वर्तमान में जो सेक्षनिक योगिता आपको पता है कि पिछली 2015 में जो भरती आई थी इसकी योगिता रखी गी थी बारवी प्लस RSCIT हो या कंप्यूटर में कोई भी डिग्री या डिप्लोमा हो तो आपका चल जाएगा लेकिन वर्तमान में इसकी सेक्षनिक योगिता को बढ़ाया गया है ऐसा कई कारणों से किया है क्योंकि जो काफी टाइम से जो पतवार संग है उसकी ये मांग रही है कि इसकी सेक्षनिक योगिता बढ़ाई जाए ताकि इनका जो प्रमोशन है वो नायब तैसीलदार तैस नातक बनाया गया है जिसके पास नातक की डिग्री है ग्रेजिशन है और RSCIT है या computer में कोई computer application में कोई डिग्री है या diploma है वो चल जाएगा तो पुरुव में पेश केल इसका 2400 था 2400 ग्रेड पे था ये और वर्तमान में जो संभावित पे स्केल वो 3600 पे आईगी क्योंकि इसका कारण ये भी है दोस्तों क्योंकि जितनी भी राजस्तान में जितनी भी स्केलित आप से क्या क्या पूचा जाएगा राजस्तान भुगोल राजस्तान का इतिहास और भार्त का सविदान से जुड़े इसके question पूचे जाएंगे आपसे राजस्तान कलावे संस्कृती राजस्तान से जुड़े current और भात से जोड़े current affairs ये सारे mix question पूछे जाते हैं आजकल current affairs का काफी चलन है इसके काफी question आ जाते हैं तो आप अगर पटवारी बरती की त्यारी करना चाहते हैं तो current affairs पर भी विशेश जोर दीजिए और सबसे ज़्यादा जोर दीजिए आप राजस्तान के बोगल पर यान जो हमने अभी discuss किये हैं इसके लावा समान्य विज्यान के कुछ पर्षन आप से पूछे जाएंगे फिर गनित के और तारकिक शमता जो आपकी reasoning है reasoning ability उसके question आएंगे और समान्य हिंदी का अलग से paper होगा तो यह सारे subject आपके रहेंगे जिस पर आपकी ये पुरी बरती based र करता है अभी जैसे कुछ time पहले अकबार में भी आया है कि यह मांग उठ रही है कि एकल परिक्षा करवाई जाए क्योंकि इससे काफी सारे resources की और बचत होती है और मतलब बार-बार student को भी परिशान नहीं होना पड़ता और बढ़ती जल्द समय में भी पूरी हो जाती है अदरवाई भरती के अटकने का चांस जादा रहता है तो आप मेरी उमीद है कि आप अच्छे से त्यारी करें इसकी पटवारी भरती हाने ही वाली है कुछी दिनों के अंदर इसका विग्यापन आ जाएगा अब अच्छे से त्यारी करें क्योंकि इस बार grade पे अच्छा मि मिलने वाला है तो इसी के साथ आप सबसे विदा लेता हूं ऐसी जानकारी मैं समय समय पर लेकर किया आता रहूंगा धन्यवाद दोस्तों